हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बहुत अच्छे हैं, अपनी life में आगे बढ़ रहे हैं। चलिए देखते हैं फुल मून के बाद आपके person की सोच में क्या फ़र्क आया है आपके लिए, क्या सोचते हैं आपके लिए, क्या थॉट प्रोसेस है, क्या चल रहा है उनके अंदर जो वो बताते नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, आ, कोशिश करते हैं कि यहाँ पर पता चले कि क्या सोच रहे हैं आपके person. डेटिंग बिल्कुल आपको आपसे मिलना चाहते हैं एक्चुअली, क्योंकि फुल मून पर काफ़ी ज्वार भाटा उनके अंदर भी आया है। यस, ये कार्ड आ रहा है यिन एंड यांग। आप एक ट्विन फ्लेम कनेक्शन में आपके person चाहते हैं आपसे मिलना, रीयूनियन करना चाहते हैं, फिर से एक चांस लेना चाहते हैं, फिर से सेकंड चांस देना चाहते हैं इस कनेक्शन को। और यहाँ पर मुझे एक एनर्जी बहुत अच्छे से फील हो रही है कि आप कहीं ना कहीं ये ही कार्ड आ रहा है और यही मैं सोच रही थी कि आपके अंदर एक जो डिविनिटी है, जो वो लाइट है, वो कहीं ना कहीं आपके person को भी फील हो रही है। आपके person की जो असेंशन है वो काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, उनकी जर्नी फास्ट हो रही है, ठीक है। तो ये है आप कि आप उनकी life में एज अ डिवाइन फेमिनाइन <clears throat> गला पकड़ लिया भाई, उनका जो थ्रोट चक्रा है बिल्कुल आपसे बात करना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि जैसे गला पकड़ा ऐसे ही कार्ड आया कि द डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन। कहीं ना कहीं कुछ लोगों के जो person है ऐसा सोच रहे हैं कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है, या मेरे पास नौकरी नहीं है, या मैं या आपसे कम हो सकते हैं स्टेटस वाइज अगर मैं बोलूँ तो कुछ ऐसा यहाँ पर एनर्जी आ रही है। लेकिन आप अपनी life में आगे बढ़ रहे हो, स्पिरिचुअल ग्रोथ आपकी अच्छे से हो रही है, ठीक है। <clears throat> और एक उनके अंदर जो चीज़ मैं देख देख रही हूँ यहाँ पर क्या है कि आपको बहुत ही अपने लायक समझते नहीं थे पहले, लेकिन उनका डिस्टॉर्शन था वो कि थर्ड पार्टी में उनको क्या है कि वो एक जगह बंध के नहीं रहना चाहते थे। लेकिन ये जो आपका आपकी एनर्जी उन्हें मिली जब से आप उनकी life में आए हो, उस टाइम से लेके अब तक सेपरेशन हुआ, यूनियन हुआ, पहले सेपरेशन हुआ आपका, आपको वो ये सोचते कि ये तो कुछ अलग ही प्राणी है भाई मेरी life में जो आया है, जो इतना मेरे को दिल से चाहता है। तो कहीं ना कहीं उनके अंदर जो टॉक्सिन्स थे वो कहीं ना कहीं सरफेस होने लगे और डिस्टॉर्शन बाहर निकल कर आया। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ, यहाँ पर ये भी है कि आपको अब जो ये उनकी फीलिंग है, अब फ़िलहाल जो उनकी फीलिंग है वो मैं आपको बताऊं, वो ये है कि आप बहुत ही वर्दी हैं, आप उनके प्यार के लायक हैं। आप जैसा person उन्हें चाहिए था, जैसा सोलमेट, एज अ सोलमेट वो समझते हैं, जैसा सोलमेट उन्हें चाहिए था वो आप हैं। और इसी वजह से वो डिस्टॉर्टेड तो नहीं बोलूँगी फ़िलहाल मैं उनको, पर वो ये देख पा रहे हैं कि मेरी इतनी खराबियों की वजह से मैंने उनको ऐसे बोला वैसे बोला और समझा नहीं मैंने उनको, चीट किया, जो भी वो उनके अंदर गिल्ट है इस टाइम पर आपको लेकर कि आपके साथ ऐसा किया, तो कहीं ना कहीं उनको एक चीज़ समझ में आ गई है कि उनकी life में एक क्लैरिटी ज़रूर आ रही है और वो समय आ चुका है, वो उस, उस समय के आ, हिसाब से अगर देखें time to time, step by step, day by day, ठीक है, वो आगे बढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं उनको क्लैरिटी मिल रही है, वो उस रोशनी तक पहुंचना चाहते हैं जो आप हैं, ये आप हैं और ये आपकी तरफ ही देख रहे हैं। इतना डिस्टॉर्शन, इतनी परेशानी, इतना सब कुछ उनकी life में, उनकी यानी कि एनर्जी भी काफ़ी अच्छी नहीं आ, ना होने के कारण फिर भी वो आपके बारे में सोच रहे हैं अपनी एनर्जी को क्लीन एंड क्लियर करने के लिए। यहाँ पर देखो एनर्जी का गेम है, ये एनर्जी का गेम अगर समझ लो तो फिर बात ही क्या है। The sacred women आपको बहुत ही प्यार करते हैं क्योंकि आप एक दिव्य आत्मा हैं, आप एक दिव्य आत्मा हैं। और मैं क्या बोलूं, रैंडम मैंने कार्ड उठाया, आप बहुत ही विनम्र, शालीन, मासूम हैं और आप बहुत ही ब्यूटीफुल हैं उनकी नज़रों में। ये देखिए तीनों कार्ड ही सेम आए हैं, इसलिए आपकी तरफ बहुत ही अट्रैक्टेड फील कर रहे हैं। अट्रैक्शन बहुत उनका बढ़ चुका है आपके लिए, ठीक है। ये एनर्जी है गाइज। अभी फ़िलहाल आपके person काफ़ी अच्छा सोच रहे हैं, कुछ के person काफ़ी परेशानी में दिख रहे हैं। हो सकता है उनकी life में बहुत ही ज़्यादा रायता फैला हुआ है, बट वो आपको इस टाइम पे वो एनर्जी फील कर रहे हैं आपकी, ठीक है, वो लाइट फील कर रहे हैं, इससे वो निकलना चाहते हैं, इस परेशानी से निकलना चाहते हैं। टैरो से देख लेते हैं क्या आता है। एज अ डिवाइन फेमिनाइन आपको बहुत ही मिस कर रहे हैं क्योंकि आप उनकी सोल पार्टनर हैं, ऐसा वो फील कर रहे हैं, ठीक है। आपकी तरफ पैशनेट यहाँ पर दिख रहे हैं काफ़ी। ये एनर्जी है कि आपके person अभी ऑन ऑफ ऑन ऑफ हैं कुछ की life में। यस एम्परर, हम्म डिवाइन मैस्कुलिन बिल्कुल आपकी तरफ थोड़ा सा मेरे को यहाँ पर उनकी क्या है कि ऑन ऑफ ऑन ऑफ यानी थोड़ी सी ईगो यहाँ पर लग रही है। ईगो तो इनकी मेल्ट टोटली करता है भगवान ईश्वर। The moon, उनको डर भी है और फियर ऑफ रिजेक्शन आपकी तरफ से कि आप उनको कहीं रिजेक्ट ना कर दो, ये भी है, ठीक है। लेकिन फिर भी उन्होंने स्ट्रेंथ बना के रखी हुई है। फोर ऑफ पेंटिकल्स, बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि वो आपको छोड़ दिया था इसलिए कि वो अपने फ्यूचर प्लानिंग की तरफ लग गए थे कि मेरे को कमाना है, फैमिली को देखना है, जो भी है, ये चीज़ें उनके दिमाग में आ गई थी। लेकिन अभी क्या है कि आपके लिए जो कुछ भी वो सोचते हैं, अगर आपसे बात भी कर रहे हैं तो वो आपसे हाइड कर रहे हैं चीज़ों को, क्योंकि थ्री ऑफ सॉर्ड जो चीज़ें उनके साथ गलत हुई हैं या जैसा चीट जैसी चीटिंग आपके साथ की थी ऐसी चीटिंग उनके साथ भी हुई है, ठीक है। नाइट ऑफ कप्स, और इसी वजह से वो आपकी तरफ अट्रैक्टेड हैं और चाहते हैं कि एक सेकंड चांस मिले उनको। लेकिन कहीं ना कहीं अभी डर भी उन्होंने अंदर उनके है काफ़ी कि <clears throat> आप कहीं उनको रिजेक्ट ना कर दो। Seven of cups, seven of wands, यानी कि कंफ्यूजन में बहुत ज़्यादा है इस टाइम पे, बहुत ही कंफ्यूजन है। काफ़ी चीज़ें ऐसी हो रही हैं उनके साथ कि वो कार्मिक रिलीज हो रहे हैं तो अपना स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं। अभी तो यहाँ पर ये एनर्जी है कि पहले मैं अपने को ही ठीक कर लूँ, अपनी परिस्थिति ठीक कर लूँ, तब जाके मैं आपसे बात करूँ, ये भी एनर्जी है। और उस दूसरी तरफ आ, कुछ लोगों में क्या है कि कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा है इस चीज़ को लेके कि कैसे होगा और क्या है ये कनेक्शन, ठीक है। ये चीज़ भी बहुत चल रही है क्योंकि यहाँ पर वेटिंग गेम खेला जा रहा है आपके person के थ्रू। वो फिर से कुछ ना कुछ ऐसा सोच रहे हैं, चल छोड़ो भाई, आगे की चीज़ें देखो, जो है ठीक है, सरेंडर कर दिया है, प्लानिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं, बट कुछ एक नेगेटिव वे में भी आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, बट यूनिवर्स ऐसा होने नहीं देगा क्योंकि फिर से अपनी फ्यूचर प्लानिंग की उनको लगी the devil, बिल्कुल इसके बाद डेविल का कार्ड है। आ, कुछ ऐसा ही फोकस हो गया उनका मटेरियल लाइफ पर, ठीक है ना। मटेरियलिस्टिक लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, फोकस करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, आपको भूलना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी जो क्रे आपके लिए जो क्रेविंग है वो बहुत है उनको, ठीक है। वो third party में बहुत फंसे हुए हैं, यहाँ पर ये भी लग रहा है third party में फंसे हुए हैं, इसीलिए वो आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं। हो सकता है third party उनको मैनिपुलेट करती है, हो सकता है third party उनको अच्छे से उस अपने बंधन से मुक्त नहीं करना चाहती है, कुछ ना कुछ अपनी इस तरह से प्रिटेंड करती है कि उससे ज़्यादा मासूम कोई है ही नहीं और वो ही उनको खुशी दे सकती है और कोई खुशी दे नहीं सकता। सेक्सुअल अर्ज जो है वो वही पूरी कर सकती है उनकी जो भी, और इस तरह से बहुत ज़्यादा third party के अंदर होता है लुभाना, जैसे मेनका ऋषि को करने के लिए कैसे होता था, तो ऐसे ही यहाँ पर third party का हिसाब लग रहा है मुझे। और कहीं ना कहीं आपके person आपके लिए क्रेव कर रहे हैं, उनकी हायर सेल्फ आपके लिए क्रेव कर रही है, इसीलिए वो आपको मिस भी कर रहे हैं, बट कहीं ना कहीं third party आकर बीच में मैनिपुलेट कर रही है। बट फोर ऑफ वॉन्ड्स एक स्टेबल लाइफ चाहते हैं, वो ऐसी चीज़ें नहीं चाहते हैं कि उनको एक्चुअली में क्या है ना कि उनको वो चीज़ें अच्छी नहीं लग रही है, वो एनर्जी वो उनके लिए है ही नहीं, ठीक है। जो आपके person के अंदर डिविनिटी है, वो आपके person की हायर सेल्फ जो है वो बहुत ही डिवाइन चाइल्ड है, डिवाइन के बच्चे हैं, तो वो जो डिविनिटी है, जो वो ऊर्जा है, वो third party को चाहिए। आज को फिर मैं बता दूं आपको, जो डिविनिटी वाली जो दिव्यता है उनकी, जो लाइट है, वो लाइट कोड्स जो उनके अंदर हैं, वो उनको चुराना चाहती है, वो उनको आपके पास नहीं आने देना चाहती है, वो खुद से अपने को नरिश करना चाहती है उनकी एनर्जी से, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, लेकिन आपके person आपके साथ स्टेबिलिटी स्टेबल लाइफ चाहते हैं, स्टेबिलिटी चाहते हैं। The hermit, इसीलिए काफ़ी चीज़ें हैं कि वो अपनी लाइट, उनकी लाइट को कहीं ना कहीं, देखो मैं बताऊं, third party ने उनकी लाइट को कहीं ना कहीं कैद कर रखा, बंद कर दिया है कि ताकि इनकी रोशनी मुझ तक ही रहे, किसी और के पास ना जाए। यहाँ पर ये एनर्जी बहुत ही स्ट्रांग है गाइस। तो अपने person को आप बहुत ही स्ट्रांग प्रोटेक्शन दीजिए। आप कवच पढ़कर उनको स्ट्रांग प्रोटेक्शन दे सकते हैं, आप आर्कएंजल माइकल से बोलकर अपने person को स्ट्रांग प्रोटेक्शन दे सकते हैं। अदरवाइज आपके person का, क्योंकि उनको पता नहीं होता और वो किस जर्नी में है, क्या है, कौन उनके पास साथ अच्छा है, कौन आसपास क्या कर रहा है, क्योंकि वो बहुत ही मैनिपुलेटिंग वे में आगे, जो लोग उनको मैनिपुलेट करते हैं उसी वे में आगे बढ़ते रहते हैं। लेकिन यूनिवर्स, एंजल्स उनकी बहुत हेल्प करते हैं और आप भी उनकी हेल्प करने के लिए हैं कि उनको प्रोटेक्शन एटलीस्ट दो, क्योंकि आप उनको गुस्सा करते हो, कर्ज करते हो कि उसने ऐसे किया, third party में चला गया, लेकिन वो आप ही की सोल है। अगर आप ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है गाइज, मैं आपको बता दूं, आपको वो इक्वली गिव एंड टेक देना चाहते हैं। Third party वहां पर आगे आ जाती है, वो third party का कर्मा है, लेकिन third party को भी नेगेटिव एनर्जीज मैनिपुलेट करके आपके person को मैनिपुलेट करती हैं। आज बहुत बड़ी बात बता रही हूँ, इस चीज़ को समझ लो आप लोग, ठीक है। तो एज अ मजीशियन आपका person भी मजीशियन है, वो भी जादू कर सकता है, लेकिन यहाँ पर एनर्जी ये है कि आ, you are the powerful soul, you are powerful soul, और आप एक पावरफुल सोल हैं, एक स्ट्रांग सोल हैं, ठीक है। तो उस पाव, ये जो स्ट्रांग आपके अंदर जो करेज, जो आपकी जो डिविनिटी है, सॉरी, ठीक है, उस डिविनिटी को आपको कैसे यूज करना है, आप अपनी पावर का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकते हो आप अपने person को बहुत ही स्ट्रांग प्रोटेक्शन दे सकते हो, रात दिन, सुबह एंड सोने से पहले, सुबह उठने के बाद आप अपने person को स्ट्रांग प्रोटेक्शन दीजिए, अपने आप को स्ट्रांग प्रोटेक्शन दीजिए, ठीक है। The star, क्योंकि आपके person को फिलहाल हीलिंग की जरूरत है, आपके person स्ट्रेंथ बनाए हुए हैं, लेकिन उनको बहुत ही अच्छे से आ, हील करने की जरूरत है। जजमेंट आ रहा है, जो लोग आपके person को थर्ड पार्टी या कोई भी पार्टी, क्योंकि आप एक डिवाइन फेमिनाइन हैं और आपके रहते हुए वो आपके person को नहीं छू सकते, क्योंकि थर्ड पार्टी एग्जिस्ट नहीं करती आप दोनों के बीच में, ठीक है। ये सब जो ड्रामे चल रहे हैं, इन ड्रामों को ख़त्म करना है। आप अपने person को स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन दीजिए, बाकी चीज़ें डिवाइन पर छोड़ दीजिए, वो खुद देखेंगे, ठीक है। सिर्फ आप, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आप ही लाए हैं कि मेरे को ये चीज़ें करनी है, तो आप गुस्सा होके बैठे हो, आपके person को दुश्मन क्या कर रहा है, मैनिपुलेट कर रहा है, ठीक है, काले आ, उसमें ले जा रहा है, पाताल में लेके जा रहा है, ठीक है, तो आपको वहां से बचाना है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात बोल रही हूँ और जय माता दी, आपको इसका ध्यान रखना है, कंपैशन लाना है आपको अपने अंदर, अपने person के लिए। वो एक अनकंडीशनल लव जो है, एक एक एज अ मदर, ठीक है, एक जो ममता होती है वो अपने person के लिए आपको अनकंडीशनली आपको दिखानी है, ठीक है। एक डिवाइन फेमिनाइन बहुत ही नर्चरिंग केयरिंग नेचर की होती है, तो आपको एक जेंटलनेस आपके अंदर लानी है, ठीक है। आपको चूज करना है आप क्या करना चाहते हो, आप चाहते क्या हो life से। आप अपने person को चाहते हो, अपनी जर्नी को चाहते हो, जर्नी में आप कर, अपनी जर्नी को कंप्लीट करना चाहते हो या अपने अपने person को करना चाहते हो, जो भी जैसे भी देख रहा है समझो इस चीज़ को। आप किसी भी कनेक्शन में हैं, ठीक है, तो आपको ही चूज करना पड़ेगा कि मुझे करना क्या है। पहले तो आप ही कंफ्यूज हो बहुत ज़्यादा मेरे व्यूवर्स। तो यहाँ पर आपकी person काफ़ी आपको आ, आपसे एक हीलिंग चाहते हैं, ठीक है। डिवाइन टाइमिंग ये आ चुका है गाइस, ये चीज़ें जो बताई जा रही है ना, ये आपके अब आपको ये समझाने का टाइम आ गया है कि आपको करना क्या है। डिवाइन टाइमिंग आएगा तभी जब आप अपनी ऑथेंटिक, अपने असली स्वरूप में आएंगे, अपनी असलियत को समझेंगे, अपने आप को समझेंगे, ठीक है। आपको अपनी आत्मा की, अपनी अंदर की वॉइस को सुनना है जो आप सुनते नहीं हो, पहली बात, ठीक है। तो डिवाइन टाइमिंग आ रहा है गाइस, सब चीज़ ठीक करने का। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि आपके person तो ये है, मैं नहीं चाहती, मैं उसको ये, ये कर दूंगी, आप उसको ये कर देंगे, या आप उससे बदला लेना चाहते हैं, उसके साथ भी ऐसा हो, तो ये बहुत गलत रास्ते पर चल रहे हैं आप, यानी कि आपको अपने ऊपर बहुत काम करना है। पावर, आपके जो अंदर की पावर है वो आप नहीं जानते हो, लेकिन ईश्वर जानता है, वो आपको पहचाननी है।
कि क्या पावर्स है मेरे अंदर और आप पावरफुल हैं, ठीक है। एक और लेते हैं, बैलेंस लाना है आपको life में। आपको बैलेंस कैसे, आप अपने अंदर बैलेंस लेकर आइए, आप योगा कीजिए, चक्रा बैलेंस कीजिए, ठीक है, और ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए, तो आपके अंदर जो एनर्जी है उसमें बैलेंस आएगा, ये आएगा। आप अच्छा, सही और गलत में आपको समझ आने लगेगा कि क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है, कौन मेरे लिए सही है कौन गलत है। फेथ, बिल्कुल आपको फेथ करना है, ईश्वर पर सरेंडर करना है, गार्डियन एंजल से अपनी हेल्प लेनी है और अपने person को स्ट्रॉन्ग वे में प्रोटेक्शन देनी ही देनी है, ठीक है। इनसे भी मैं देख लेती हूँ आपके person के लिए। अभी आपके person हैंग्ड मैन की सिचुएशन है, समझ नहीं पा रहे हैं, third party को चूज करो, उसको चूज करो, क्योंकि third party ने उनका दिमाग हिला के रख रखा है। फिलहाल रीबर्थ प्रोसेस से गुजर रहे हैं, अब भी बहुत उन्होंने, कुछ लोगों ने बहुत पेशेंस रखा हुआ है, लेकिन हायरोफेंट वो आपको एक कमिटमेंट देना चाहते हैं, वो शक्ति में आना चाहते हैं और उस डर से बाहर निकलना चाहते हैं। एज अ मजीशियन वो आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं, ठीक है, वो अपनी शक्ति में आएँगे गाइज। The hermit बिल्कुल वो सोच रहे हैं कि क्या चीज़ें हैं, जो भी मैनिपुलेट कर रहा है उसको मैनिपुलेट करना वो भी समझ जाएँगे कि कैसे चीज़ों को, सिचुएशन को किस तरह से संभाल सकते हैं, ठीक है। The chariot बिल्कुल आपकी तरफ आएँगे गाइज, आने वाले दिनों में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। डेथ बिल्कुल जो भी नेगेटिव चीज़ें थी, बहुत ही बुरी चीज़ें थी, उससे वो निकले हैं और निकल जाएँगे, निकलेंगे, क्योंकि the chariot बिल्कुल अपनी life का जो रिमोट है वो अपने हाथ में लेने वाले हैं। तो बहुत खुशी की बात है और हर्मिट मोड पे हैं फिलहाल वो। और ऐसा है कि अगर मैं बोलूँ तो ये गलत नहीं होगा कि सबसे पहले तो वो अपनी पावर्स को पहचान रहे कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कितना डरा हुआ हूँ, मैं ये एनर्जी में नहीं हूँ, ये एनर्जी मेरी नहीं है, ये चीज़ें तो उनको समझ आ रही हैं और इस चीज़ से बाहर भी निकलेंगे, क्योंकि ईश्वर, एंजल्स, सारी कायनात की शक्तियाँ उनके साथ हैं गाइस। तो अभी के लिए गाइस इतना ही, अपना ख्याल रखिए, take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी।